Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 10th के फर्स्ट फ्लाइट बुक से Nelson Mandela A long walk to freedom story देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो कहानी है long walk to freedom Nelson Mandela के द्वारा लिखा गया है और ये नेल्सन मंडेला का ऑटोबायोग्राफी है, जिसमें हम लोग देखेंगे कि साउथ अफ्रीका के फ्रीडम में उन्होंने कितना स्ट्रगल किया था। बात है 10 मई उन्नीस सौ चौरानवे की, जब नेल्सन मंडेला पहली बार साउथ अफ्रीका के धरती पे पहले ब्लैक प्रेसिडेंट के रूप में शपथ लिया और उसके बाद से नया जन्मा हुआ वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री के रूप में उभर के आया। नेल्सन मंडेला की अगर बात करें तो ये बहुत प्रसन्न थे उस समय और इन्होंने अलग-अलग देशों से बहुत सारे डिग्निटरीज, डिग्निटरीज का मतलब जो प्रतिष्ठित व्यक्ति होते हैं, ग्रेट लीडर्स होते हैं, उन सभी को उन्होंने अपने यहाँ बुलाया और उन्होंने जो फंक्शन ऑर्गेनाइज किया था उनमें सब भागीदारी लिए। जब उन्होंने स्पीच दिया, उस स्पीच में उन्होंने जितने भी डिग्निटरीज आए हुए थे, जितने भी ग्रेट लीडर्स अलग-अलग कंट्रीज से आए हुए थे, सबको उन्होंने धन्यवाद अर्पित किया। नेल्सन मंडेला अपने स्पीच के दौरान अपने देशवासियों से वादा किए और उन्हें भरोसा दिलाए कि जो इस देश में पहले से होता आ रहा है, जैसे जो बड़े और अमीर लोग हुआ करते थे वो छोटे लोगों को सप्रेस करते थे। सप्रेस मतलब दबा के रखा करते थे, नीचे रखा करते थे। तो ऐसा चीज अब कभी भी उस देश में एक्सपीरियंस नहीं किया जाएगा। साउथ अफ्रीका में डेमोक्रेसी स्टैब्लिश तो हो गया और एज ए रिजल्ट जो गवर्नमेंट बनी उसमें किसी प्रकार का कोई डिस्क्रिमिनेशन स्टैब्लिश नहीं था। मतलब कुल मिला के डिस्क्रिमिनेशन फ्री समाज का गठन हुआ। उस दिन साउथ अफ्रीका के लोगों ने दो ठे नेशनल एंथम गाया और मंडेला जो हैं रिकॉल किए वो हर एक चीज जो कि बहुत पहले वाइट्स के द्वारा किया जाता था, दैट इज ब्रिटिश के द्वारा किया जाता था, वो यह था कि डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन ब्लैक और व्हाइट पीपल था। काले और गोरों में भेद, ऊंच नीच, जात पात, रंग रूप, सब में डिस्क्रिमिनेशन हुआ करता था। और जब ये दो ठे नेशनल एंथम उस दिन गाया गया, ये रिकॉल करने के लिए कि जो पहले ये एक्सप्लॉइटेशन चल रहा था ब्लैक स्किन्ड पीपल और व्हाइट स्किन पीपल के मध्य, वो अब समाप्त हो चुका है। नेल्सन मंडेला कहते हैं कि इस प्रकार का जो सपरेशन है जो साउथ अफ्रीका के लोगों के साथ किया जाता था, वही बहुत सारे अद्भुत लोगों का ओरिजिन का केंद्र बनेगा। ओरिजिन का केंद्र का मतलब वो ऐसा जगह होगा साउथ अफ्रीका जहां से बहुत बेहतरीन बेहतरीन विभूतियां जन्म लेंगी। वो कहते हैं कि जो लोग हैं उन्हें पहले नफरत करना सीखना चाहिए, क्योंकि जब वो नफरत करेंगे तभी प्यार कैसे किया जाता है वो चीज वो सीख पाएंगे, क्योंकि जो प्यार होता है वो कभी भी सर्कमस्टांसेस के अपोजिट में रहता है। वो ये भी कहें कि साहसी व्यक्ति वो नहीं जो कि किसी चीज के लिए डरता ना हो, साहसी व्यक्ति वो है जो उस डर पे अपना फतह हासिल कर ले। उनके हिसाब से जो फ्रीडम है ना वो एकदम अलग चीज है, क्योंकि उनका मानना ये है कि ये फ्रीडम, ये आजादी वही समझ सकते हैं जो अपने पास्ट में सप्रेशन के शिकार हुए हैं। वो कहते हैं कि उनके पास ये राइट भी होता है कि उन्हें आजादी मिले, लेकिन जो स्नैचर होते हैं, जो छीनने वाले होते हैं, वो दूसरों का आजादी छीन लिया करते हैं और उन्हें इम्प्रिजन कर देते हैं। मतलब जो जितना दबता है उसे और भी ज्यादा दबाया जाता है। और आप देखेंगे कि जो दबाने वाले लोग रहते हैं उनका यही काम रहता है। इसका मतलब ये भी पता चल रहा है यहाँ से कि जिसको जो काम दिया गया रहता है कि वो यही करेंगे, वो भी एक तरह से ऑपरेस्ड हैं किसी के माध्यम से, मतलब वो भी प्रिजनर से कम नहीं है। मतलब जो ऑपरेसर्स हैं वो भी बिल्कुल फ्री नहीं होते हैं। ये सारी बातें वो अपने स्पीच के दौरान बोलते हैं और यहाँ पे ये कहानी समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.